मकड़ी आकार में भले ही छोटी हो लेकिन उसे कीट नहीं माना जाता है उसे विच्छू, फूल पीने वाले खटमल और दीमक के परिवार में रखा गया है आखिर इसका क्या कारण है फीच जैसे होने के बाद भी इन्हीं अलग किया गया है क्योंकि इनके आठ पैर कम से कम आठ आखे और दो या तीन शारिवे कन होते हैं इनके पन भी नहीं होते हैं मकडिया हर तरह की आबो हवा वाले क्षिट्रों में पाई जाती है ये जमीन के साथ ही पानी पर भी आराम से चल लेती है और बेडिया दीवार पर चड़ना भी इनके लिए कोई मुश्किल नहीं है कुछ मकडिया तो पानी में ही रहती है इनको खीट से अलग करने में इसके जाल की ही पूमिका होती है जो ये अपने फेट में पाई जाने वाली एक रंधी के स्थ्राव से बनाती है इसके फेट के उपर स्मिनिंग अंग होते हैं और इनमें काफी छोटे छोटे छित्र होते हैं जब इन शिद्रों से रेश्व जैसा तार निकलता है तो वह तरण रूपने होता है और हवा के संपध में आते ही एक्षोस हो जाता है इन मकडी मानसर ठक्षी होती है और अपने जाल का उठ्योग शिकार को फसाने के लिए करती है